हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे photoshop में HDR toning इस effect का यूज़ कैसे किया जाता है। तो ये जो आप इमेज देख रहे हो इसे हमने ओपन किया है photoshop में। इस इमेज पर हम HDR toning effect को यूज़ करेंगे। इस इमेज में क्या-क्या कलर या HDR toning effect लगाया जा सकता है। तो सबसे पहले हम इसे मैग्नीफाई कर लेंगे, उसके बाद ऊपर इमेज पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एडजस्टमेंट इस पर रुकेंगे। रुकने के बाद इस मेनू पर आएंगे और नीचे जाएंगे और HDR toning इस पर क्लिक करेंगे। तो इंटरफेस ओपन हो चुका है। अब हम इसमें effect यूज करते हैं। तो सबसे ऊपर दे रखा है प्रीसेट। प्रीसेट जो रहेगा हमारा डिफ़ॉल्ट रहेगा और एज ग्लो नीचे दे रखा है एज ग्लो। अगर हम इसे राइट ले जाते हैं तो इमेज की जो है ग्लो थोड़ा कम हो गया, मतलब जो ज़्यादा ग्लोनेस थी इमेज में वो कम हो गई। स्ट्रेंथ देखते हैं, अगर स्ट्रेंथ में अगर हम राइट साइड में ले गए तो इमेज की जो है स्ट्रेंथ कम हो गई। उसके बाद टोन एंड डिटेल में चलते हैं। इस सेक्शन में देखते हैं हम क्या-क्या चेंज कर सकते हैं। तो हमने इसे गामा को अगर राइट साइड में ले जाएंगे तो इमेज पूरी तरह जो है डाउन होता रहेगा, मतलब इसकी इंटेंसिटी। तो ये देखिए पूरी तरह background भी हल्का ब्लैक हो चुका है और इमेज भी। और गामा को यदि हम लेफ्ट में ले जाते हैं तो ये पूरी तरह इमेज वापस उसी फॉर्म में आ जाएगा। और ये देखिए ज़्यादा ब्राइटनेस हो चुकी है, मतलब गामा ज़्यादा हो चुका है। फिर नीचे चलते हैं, एक्सपोज़र में क्या चेंज कर सकते हैं। इसे अगर हम लेफ़्ट में ले गए तो एक्सपोज़र में इसकी इंटेंसिटी, मतलब इसकी जो है, अ, वाइटनेस, अ, कम होती चली जा रही है और राइट साइड में ले गए तो इसकी वाइटनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जा रही है। फिर उसके बाद तीसरा tool दे रखा है डिटेल, इसे देखते हैं यूज करके इसमें क्या हम चेंज कर सकते हैं इमेज में। तो डिटेल को यदि राइट साइड में ले गए तो ये effect सही है। देखिए इमेज कितना ब्यूटीफुल लग रहा है इससे effect को यूज़ करने के बाद। और यदि हम इसे लेफ़्ट में ले जाते हैं तो इस प्रकार चेंज हो जाएगा इमेज। तो ये भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है इमेज। तो डिटेल tool काफ़ी अच्छा है, इसमें यूज़ कर सकते हैं हम इमेज में। उसके बाद एडवांस्ड में चलते हैं। एडवांस में हम क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं। एडवांस में सबसे ऊपर दे रखा है shadow. shadow का हम लेफ्ट राइट साइड में ले जाएंगे तो कोई ज़्यादा effect नहीं पड़ा, थोड़ा साइड shadow कम हुई है। और हाईलाइट्स पे चलते हैं, हाईलाइट में देखते हैं क्या कर सकते हैं हम। तो इसे वहीं कर देते हैं और हाईलाइट पर जाएंगे अब। तो हाईलाइट को यदि हम राइट साइड में ले जाएंगे तो इमेज जो है हाईलाइट हो जाएगा और लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो ये हाईलाइट कम हो जाएगा। उसके बाद विब्रेंस देखते हैं, विब्रेंस में क्या हो पाता है। तो विब्रेंस को हम राइट में ले जाते हैं तो थोड़ी स्किन dark हो गई और लेफ़्ट में ले गए तो स्किन हल्की वाइट हो चुकी है। अब सैचुरेशन, सैचुरेशन लगभग इसे इमेज को या तो ज़्यादा dark कर देगा और यदि लेफ़्ट में ले जाएंगे तो इसे वाइट कर देगा शायद। हाँ बिल्कुल, इसे पूरे इमेज को इसने लेफ़्ट में जाने पर वाइट कर दिया है। तो इसे हम वहीं पर ले जाएंगे जहाँ पर था ये। उसके बाद नीचे चलते हैं, कुछ कर्व toning histogram दे रखा है, इसका यूज करते हैं। तो इसे और ऊपर कर लेते हैं हम। तो इस histogram को पहले चलो हमने मिनिमाइज ही कर लिया, अब हम इसे यूज करके बताएंगे कैसे हम इस कर्व को यूज करेंगे। इस कर्व को अब ऊपर नीचे ले जाके देखते हैं क्या चेंज आएगा इमेज में। ओहो, देखिए इमेज में पूरी लाइटनेस आ चुकी है, मतलब वाइट होता जा रहा है इमेज। अगर हम इसे कर्व को ऊपर ले जा रहे हैं, नीचे ला रहे हैं तो इसकी वाइटनेस कम होती चली जाएगी। तो देखिए इसकी वाइटनेस कम हो जा रही है और इमेज ब्लैक हो जा रहा है। तो देखिए पूरी तरह इमेज ब्लैक हो चुका है। तो इसे मिडिल में रखेंगे तो इमेज काफ़ी अच्छा दिखेगा। तो इस प्रकार हम photoshop में HDR toning effect को यूज कर सकते हैं और इमेज को अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं।